tapan ghosh याद होंगे आपको, जिनकी जुलाई में कोविड के कारण मृत्यु हुई थी। उन्होंने जिस संस्था की स्थापना की थी hindu samhati, वह अब एक राजनीतिक पार्टी गठित कर 2021 के बंगाल विधानसभा चुनाव लड़ने की तैयारी कर रही है। ऐसा क्या हुआ बंगाल में कि एक हिंदूवादी पार्टी को दूसरी हिंदूवादी माने जाने वाली भाजपा के विरुद्ध चुनाव में उतरना पड़ रहा है, इस पर बात करेंगे हम आज के वीडियो में। एक और जब अध्यक्ष हैं hindu samhati के Debtanu Bhattacharjee, उनका यह कहना है कि भाजपा ने हिंदुओं की आकांक्षाओं को पूरा नहीं किया और साथ ही वह बंगाली और गैर बंगाली हिंदुओं में भेदभाव करती है। बंगाली हिंदुओं के लिए उसने कुछ नहीं किया, इसलिए वे स्वयं एक राजनीतिक दल गठित करके उसे चुनौती देना चाहते हैं। वहीं जो उनके विरोधी हैं जैसे लेफ्ट और भाजपा, उन्होंने ये कहा है कि hindu samhati मात्र Trinamool कांग्रेस की एक हिंदुत्व विंग है और इसे mamata banerjee ने ही हिंदुओं के वोट काटने के लिए उतारा है। वास्तविकता क्या है, यह समझने से पहले हम चलते हैं थोड़ा पीछे। 2007 तक tapan ghosh rss में काम करते थे। 32 वर्षों तक उन्होंने rss को अपनी सेवा दी और pracharak बने, लेकिन उन्होंने rss छोड़ दिया, यह कहकर कि वहां पर साहस और प्रतिबद्धता की कमी है। 2008 में उन्होंने hindu samhati की स्थापना की और यह संस्था जमीनी स्तर पर बंगाली हिंदुओं के लिए काम करती थी और इसे काफी समर्थन भी मिला ग्रामीण और अर्ध शहरी क्षेत्रों में, जहां पर इसने अपनी पैठ बनाई। शुरुआत में जो घोष थे वे दोनों की आलोचना करते थे, mamata banerjee और भाजपा। mamata banerjee के मुस्लिम तुष्टिकरण की वे बुराई करते थे और भाजपा के लिए वह कहते थे कि उन्होंने हिंदुओं की अपेक्षाओं को पूरा नहीं किया और rss को तो वे छोड़ने के बाद से ही उसकी आलोचना कर रहे थे। लेकिन पिछले कुछ वर्षों में Trinamool कांग्रेस के प्रति उनकी मुद्रा थोड़ी नरम पड़ गई और उन्होंने mamata banerjee के प्रगति और विकास कार्यों की सराहना भी की थी। यहाँ तक कि उसके विकास कार्यों को उन्होंने 10 में से 7 अंक भी दे दिए थे। यह लोगों के लिए थोड़ा चौंकाने वाला था, लेकिन जो अंदर के लोग हैं वे बताते हैं कि ये जो उनका झुकाव था वह 2016 से शुरू हो गया था, 2014 से शुरू हो गया था और 2016 में यह तीव्र पर पहुंच गया था। इसके लिए वे जो भाजपा की आलोचना करते थे उसे उनकी स्वयं की संस्था में अधिक समर्थन नहीं मिलता था, क्योंकि उनके बहुत सारे कार्यकर्ता जमीनी स्तर पर भाजपा के लिए भी काम करते थे और 2016 के विधानसभा चुनाव में भी ऐसा हुआ था। इससे tapan ghosh नाराज थे और उन्होंने 2018 में जिस संस्था की स्वयं स्थापना की उसे ही छोड़ दिया, यह कहकर कि वहां पर कुछ लोग स्वार्थ सिद्धि के लिए आ गए हैं और साथ ही उनकी जो संस्था है उसका राजनीतिकरण हो रहा है, उनके जो कार्यकर्ता हैं वे भाजपा के जाल में फंस गए हैं।
ऐसा उन्होंने कहा था। तो इसके बचाव में जो अध्यक्ष है भट्टाचार्य जी, उन्होंने कहा था कि राजनीतिकरण नहीं हो रहा है संस्था का और यदि Trinamool के प्रति उनका कुछ झुकाव भी है तो अब वे सभी राजनीतिक दलों से बराबर दूरियां बना लेंगे। लेकिन वहीं जो कार्यकर्ता हैं उनका कहना है कि घोष को इस बात से समस्या नहीं थी कि राजनीतिकरण हो रहा है, उनको समस्या इस बात से थी कि उनके लोग भाजपा के लिए काम कर रहे हैं, Trinamool के लिए नहीं। लेकिन घोष का यह कहना था कि वे राजनीतिकरण नहीं चाहते हैं क्योंकि राजनीति लोगों को बांटती है किसी किसी आधार पर, जैसे सामाजिक या आर्थिक, लेकिन वे सभी हिंदुओं की सहायता करना चाहते हैं और इसलिए वे इसे गैर राजनीतिक ही रखना चाहते हैं। वैसे देखा जाए तो इसकी जो एग्रेसिव मुद्रा थी इस संस्था की, उसे काफी सपोर्ट मिला। उन्होंने घर वापसी जैसे कार्यक्रम भी कराए और यहाँ तक कि कुछ हिंदू मुस्लिम दंगों में भी इस संस्था का हाथ था, ऐसा माना जाता है। लेकिन अब घोष नहीं रहे हैं और जो उनका सपना था कि इसे राजनीतिक नहीं बनाना है, वह संस्था इससे दूर हो रही है। वह चुनाव लड़ने के लिए तैयार है और साथ ही इन आरोपों से भी ग्रसित है कि वह Trinamool की एक इकाई है। Trinamool और उसके संबंध का जो संदेह है वह काफी समय से होता था, लेकिन शायद अब इस घोषणा के बाद यह और बढ़ जाएगा, जैसा कि हमने social media पर देखा। वही जो इसके अध्यक्ष हैं वह इस बात को कह रहे हैं कि ऐसा नहीं है, वे सिर्फ बंगाली हिंदुओं के लिए काम करना चाहते हैं। लेकिन मेरे वरिष्ठ जयदीप मजुमदार ने एक और व्यक्ति से बात की थी जो इस संस्था के उपाध्यक्ष रहे थे 2017 तक। उन्होंने बताया था कि 2014 तक घोष एक सामान्य मुद्रा अपनाते थे, लेकिन फिर Trinamool के प्रति उनका झुकाव बढ़ने लगा। 2016 में उन्होंने इसकी और सराहना करनी शुरू कर दी और 2017 में वे ये बात करने लगे कि भाजपा और Trinamool में से जो बेटर डील ऑफर करेगा उसके साथ जाएंगे। और ऐसा ही आज उनके शिष्य भट्टाचार्य जी कह रहे हैं, वे यही कह रहे हैं कि जो उनकी मांगों को पूरा करेगा वे उसका समर्थन करेंगे। वैसे राष्ट्रीय परिदृश्य में देखा जाए तो एक पार्टी की आवश्यकता थी, क्योंकि बहुत सारे हिंदू हैं जो ये मानते हैं कि भाजपा ने हिंदुओं के लिए कुछ नहीं किया, लेकिन विकल्पहीनता के कारण वे भाजपा को ही वोट देते हैं। ऐसे में यदि सच में हिंदुओं के विकल्प के लिए कोई पार्टी उभर रही है तो उसकी सराहना होनी चाहिए, लेकिन वहीं यदि वह Trinamool के हाथ की कठपुतली मात्र है जिसे वोट काटने के लिए उतारा गया है, तो यह लोगों के लिए संदेह का विषय होगा। भाजपा इस पर आश्वस्त है कि लोग समझ जाएंगे कि यह Trinamool की ही एक विंग है और इसलिए भाजपा के वोट नहीं कटेंगे। लेकिन ध्यान देने वाली बात यह है कि 30 विधानसभा सीटों में इसका वर्चस्व है और साथ ही यह कह रही है कि लगभग 45 विधानसभा सीटों पर यह चुनाव लड़ेगी। ऐसे में क्या होगा यह देखना रोचक होगा। लेकिन जैसे mamata banerjee ने हिंदुओं के वोट काटने के लिए एक विंग यदि ये उभारी है, तो उसी प्रकार उन्होंने मुस्लिमों के वोट काटने यानी एआईएमआईएम को समर्थन न मिले उसके लिए भी अपने ही पार्टी के कुछ इस्लामी कट्टरवादियों को उतारा है मैदान में, जिस पर मैं एक अलग वीडियो बना चुकी हूं जो आपकी स्क्रीन पर आ रहा होगा, उसे देखें और Swarajya से जुड़े रहें।